इस विडियो मेरा नाम है वीजे और आप देखे मेरा YouTube चैनल InfoWithVijay तो इस विडियो में अगरे सम्स्टार्ट करेंगे code को specify करना inside our main activity So, let's go start with this video. सबसे बेले हम open करते हमारी main activity और यहां पर हम कुछ variables code declare करते हैं सबसे पहला जो variable है वो मैं एक array type को variable declare करूँआ जो कि अगरा label act करेंगा हमारे fragment का तो हमारे यहां पर मैं यहां पर यहां पर यहां पर इस पर प्रिवाट फाइनल एंड यहां पर यहां पर यहां पर इसको इस को इनिचलाइज करना है तो new then यहाँ पर मैं allocate करता हूं memory to the by using new operator और यहाँ पर string हम specify कर देते हैं इसके बाद अब मैं यहाँ पर values को initialize करूँगा और इसे हम आर को terminate कर देना है तो यह हम यहाँ पर use कर रहें the concept of array initialization तो पहला जो हमारा वो है dragon यहाँ जो कि मारा label act होगा तो यहाँ यहाँ पर मैं dragon specify कर दिया है lans के बाद जो second है वो मारा यहाँ यूज करूँगा like ghost जो मारा यहाँ पर third है तो आप dark ghost ही यूज कर साकते हैं बट क्योंकि हमारे पर water की मेदी है तो महाँ पर water specify कर देता हम तो यह होगा हमारा water यह हमारे इस पर्टिकुलर टैब के यहां पर यहां पर सबसे फ़हले ड्रैगन आएगा दन गोश्ट आएगा दन इसके बाद हमारे यहां पर वोटर डिस्पले होगा तो अब चाहिए तो यहां पर Adobe XG में भी यहां पर वोटर कर सकते हैं बट अभी मैं इसको ऐसे रहे जात यहां पर बाद माँको एक और अडिट करना होगा जोगा टाइप अस वारी तो प्राइवेट क्र तरह करते हैं बल्स बांन लचेवफर करें हैं तो यहां पर इरे कंपने पर पैजी शेल लिख करनें हमें इस पर और पर ठाटिक इकब सुल घ्टिक का पेजिशन कमारा आहा का fragment 1, को मा specify करते हैं, इसको मैं duplicate करता हूँ, then यहाँ पर मैं specify करता हूँ 2, और यह होजेगा हमारा 3, तो आप चाहिए तो इसको fragment dragon लिख सकते हैं, इसके आगे fragment ghost, then fragment water, अगर आप multiple fragments specify करें, means more than 10 to 20 fragments specify करें, particular category के अंदर, means जैसे कि आगर आप 10-12 pages बना जाते हैं अपने application के अंदर, तो इस case में आपको ज्यादा बैटर यह रहेगा, कि आप fragment dragon ghost or water specify करें, तो यह हुचे के हमारे सारे variable, अब इसके बाद हमारे को एक और variable की जुरूत पड़ेगे, जो कि होगा हमारा view pager, तो यहाँ पर हम यूज करते है private, यह होगा हमारा view pager type का, तो यहाँ पर नीचे specify करते है view pager, तो view pager अभी पूरा type नहुआ, इसके बाद हम यूज करेंगे यहाँ पर m view pager नाम देते हैं, विलेबल को हमारे, जो कि होगा member view pager, इनके बाद हम हमारे को id निचलाइज करें, inside the on create, because on create is the best place to initialize all the ids for the activity content, तो यहाँ पर हम यूज करते है m view pager, तो सबसे पहले view pager के id को initialize कर देते है, find web id कर देते है, r.id and then यहाँ पर जो id में specify कर रहे है, वो है view pager, देंस के बाद guys, हमारे को view pager पे अपने adapter set करने है, तो उससे पहले अगर हमा adapter set कर रहे है, उससे पहले हमारे को create भी करना होगा हमारा adapter, तो यह हमारा custom adapter होगा, तो जो कि extend करेगा fragment pager adapter को, यहाँ पर हम यूज करते हैं like public, तो fragment pager adapter, देंस के अवा सको body start कर देते हैं, यहाँ पर यहमें, अवरे करने को कह रहा रहा है, कुछ method तो हमी इंप्लेमें methods पर क्लिक करते हैं, तो यह दो method हमें यहाँ पर implement करते हैं, अभी फिर हमें भी एरार आरा है, inside this myPagerAdapter, now guys inside this getCount हमारे को अपने pages की length को get करना है, तो यहां पर specify करता हूं pages.length and then यहां पर हमारा जो getItem method है, इसके अंदर हमारे को return करना हमारा जो pages की position है, तो pages यहां पर specify करते हैं, और bracket के अंदर यहां पर specify करते हैं, position next guys, अब जो हमारा constructor है, यह इसी तरीके से रहेगा, इसे हमें call करना होगा, जब हम adapter को set करेंगे viewPager के अंदर, along with that guys, अब इसके अंदर हमारे को एक और method को override करना है, जो कि हमारे class है myPagerAdapter, इसके अंदर हमारे को एक और method को override करना है, जो कि होगा हमारा getPage, तो इसको हम नाम द रखा है likePage, तो जो मारा pages है, page title हमने नाम दिया होगा, page title, तो underscore हमें specify करते है page title, and then यहां पर हमारे को position specify करने हमारे page की, position हमने specify कर दिया, तो इन particular चीज़ों हम content return कर रहे है, अब अब आते हैं हमारे यहां पर हमारे वापस से on create के अंदर, और यहां पर हम set करें हमारे viewPager पर adapter, तो set adapter is equal to new, अब यहां पर हम use करें myPager adapter, then यहां पर सबसे बहले हमारे को specify करने है, get support, fragment manager, and then यहां पर हमारे को behavior देना है, तो behavior यहां पर मैं 0 specify कर देता हूं, तो अगर आप इस पर hover करते है, super पर by pressing control, और अगर अप left click करते तो आप इसके documentation पर आ जेंगे, तो यहां स यहां पर भी set करना हमारे ViewPager को तो यहां पर सबसे बहले हमारे को tablet out की id को get करना हो, यहां पर मैं आप यह संप्रता हूं, tab YOUR, यह हमारा tablet out की गूगल मैटेरल पैकेज के अंदर है, यहां यहां पर इसके बाद आप आइप यांप स्सक्राइब करते हैं, यहां पर यहां पर यहां पर हम पास कर देंगे विव पेजर तो गाइस अब हमने फाइनली इस सेट अप कर दिया विव पेजर हमारे टैबल याओट के अंदर और सारा कॉंटेंट हमने सेट कर दिया है अब इस ताम रन धी अप्लिकेशन तो अपने वर्ची लिमिलेटर पे तो रन करता हूं मैं कुछ देखें एक हमारा ले यो भलएक शीट होरा है नहीं कर रहा है अगर आफ देखें टो यह मारा टेस्ट लिंडिकेटर और मारा उइट जो की कि हमें कि हम किस active fragment के अंदर हैं यहां पर आप देखें तो यहां पर हमारा को action bar भी display हो रहा है तो इसे हमें यहां पर हटाना होगा पर जातने बार project tab पर यहां पर थोड़ा सा specify करते हैं और यहां पर हम अपने इसको expand करते है value directory को style.xml पर आता है और यहां पर specify कर देते है no action bar आप गईस हमें यहां पर no action bar specify कर दिया तो अब run करके देखते हैं अप्लिकेशन को देखते हैं कि क्या changes perform होई है आप गईस यह हमारी Ochi की application launch तो फाइन एकुछ इस तिरिकेस हमारी application देख रही है इसमारी display along with the text जो कि हम चाहते हैं तो यह सारा काम करेंगे हमारे next video में so that's it for this video guys अगर आपको वीडेशे से like और share ज़रूर करना क्योंकि आपका एक लाइक हमें काफी motivate करता है to create a new and awesome content so thank you for watching guys see you in the next video